एंदोर रेल्वे ने 22 कोच को आईसोलेशन गौर्ड में तबदील कर दिया है। रेल्वे प्रबंदन ने प्रशासन को इसकी जानकारी देते हुए एक पत्र भी लिखा है। कि जब भी चाहें इनका उप्योग कर सकते हैं, सभी कोच स्टेशन पर तयार खड़े हैं और हर कोच में 35 मरीजों के लिए व्यवस्था की गई है। रेल्वे प्यारो जयन्त कुमार ने बताया है कि पिछले साल भी रेल्वे ने कोच में आईसोलेशन वार्ट बनाये थे और इसके लिए राजजिशासन के साथ ही जिलाप्रशासन को पत्र लिख कर सूचित भी क्या था। लेकिन इसका उप्योग नहीं हो पाया था। लेकिन प्रशासन द्वारा यह कहके उन कोचों का प्योग नहीं किया गया था कि हमारे पास स्टाफ नहीं है इसकी वैसे हम लोग उसका प्योग नहीं कर सकते हैं। जिस तरह से अभी कोविट बढ़ रहा है तो रेल प्रिशास ने फिर एक निर्ने लिया है कि अभी हम लोगों ने चौबीस कोच तयार करके लक्षपाई नगर स्टेशन पर रखे हुए हैं अगर रेल प्रिशास मेडिकल डेपार्टमेंट को अगर बास्तम में जरूरत है तो वह कोच जो इस्वलेशन कोच मरीजों के लिए उप्रब्द हो सकते हैं कि तरह के व्यूस्था है इसमें की एक केविन में दो पैड है इसके बाद में एक प्लास्टिक का उसमें परदा लगा हुआ है और उसमें और ऑक्सिजन के सिलेंडर के यह भी हर के बाहर तो खुल मि अगे कहा कि बाद में धीरे धीरे अनलॉक हो गया और रेलवे ने विशेश गाड़ी के तहत रेलवे सीवा को शुरू कर दिया लेकिन फिर भी रेलवे ने 22 कोच को आइसोलेशन बॉर्ड बना कर रखा हुआ है जिसे प्रशासन जब भी चाहे उसका उप्योग कर सकता है सं अब यह पत्र तो मेरी जानकारी में नहीं है पर यह मैं जानता हूं क्यों उपलब्द कराते हैं अभी ऐसी स्तितिनी है कली इंडेक्स और हमने लिया है जिसमें लगवग 800 बैड हमने ले लिया है तो 800 बैड की वज़े से अभी हमारे पास बैड उपलब्द है अगर और बैड क्या उशिकता पड़ेगी तो हम रेलवे से भी है